आज आप सबको एक टेक्नीक बताने जारी हूँ अपने से जुड़े हुए किसी इंसान को हील करने के लिए आपके specific person हो सकते हैं, husband हो सकते हैं, बच्चे हो सकते हैं, आपके bosses हो सकते हैं या कोई भी ऐसा person, जिसके मन में आपके लिए कोई भी रंजश है, कोई ऐसी negative thought है, negative feeling है या फिर वो response आपको वैसा नहीं दे रहा, जितना प्यार हमारे दिल में है, जितनी respect हमारे दिल में है, उनके लिए, उनके दिल में उतना नहीं है तो ऐसे लोगों के लिए आप ये healing करोगे, बहुत simple है and बहुत effective होने वाला है जितनी बे techniques मैं देती हूँ, उसके पीछे बहुत अच्छे से सोच, विचार करके वो technique मैं आप लोगों को देती हूँ कि वो effectively work करें and करता भी है, तब भी इतनी सारी success stories है अब ये जो technique है इसमें आपको चाहिए गया और ये करेंगे कब, सबसे पहले तो ये जाना जरूरी है हम लोगों का ये technique आप रात में perform करेंगे जब हमें ये अंदाजा हो जाए कि सामने वाले का ये सोने का time होता है, सोने का वक्त होता है जेनरली आप साड़े नौ दस बजे के बाद सब सो ही जाते हैं कुछ लोग ऐसे होते हैं जो रात में भी जगते हैं 2-3 बजे रात तक तो उस time पे आप डाउट में मत रहिए कि हम इस time पे करें कि नहीं, पता नहीं परसन सोया होगा कि नहीं या फिर हो सकता है में आपके person किसी दूसरे country में हैं और आपके इहां भी दिन है वहां रात हो रही होगी तो क्या आप दिन में करोगे? Yes, आप दिन में करोगे सिर्फ इतना है कि आपको तब करना है या आप अपने, आप मैनेज कीजिए अपने timings को देखिए, सोचिए, समझिए कि क्या time उनके सोने का है, जिस इंसान के लिए हम इतना initiate कर रहे हैं उसकी healing के लिए काम कर रहे हैं, अपना time निकाल रहे हैं, energy डाल रहे हैं तो obviously उसके बारे में कुछ-कुछ चीज़ है तो हमें पता होनी चाहिए इतनी जानकारी तो आप लोगों को भी होगी कि वो किस वक्त उनके सोने का time है या फिर वो रात में कितनी देर तक जाते हैं ठीक है अब आप यह अपने हिसाब से करेंगे आपका दिन हो सकता है आपके लिए रात हो सकती है बट जो चीज consideration में रखनी है वो उनकी नीद रखनी है कि वो उस time पे सो रहे हों जब आप यह perform करेंगे यह हो गया दूसरा इसको क्या periods में कर सकते हैं बिलकुल कर सकते हैं कोई objection निया गर्ल्स के लिए ठीक है हमारी खुद की एनर्जी उस चीज को भाप लेती है हमें खुद समझ आ जाता है चीजों का अपनी एनर्जी को इनवोक कीजिए कि आप भी अपसे समझ पाएं हर जो कोई टेक्निक अगर आपने किया तो वो कितना वो किया है अब तक इतनी सारी वेडियो इतने सारे टेक्निक्स मेडिटेशन मंत्राज करके हम खुद भी काफी पाफुल हो जाते हैं आप करना क्या है आपको एक मुंबती चाहिए किसी भी कलर का कैंडल चलेगा ठीक है और एक इस तरह का जैसा आप देख रहे हो इस तरह का कोई भी बरतन आप ले लो जिसमें कि आप पानी भरोगे उतना पानी जितना कि आप मुंबती को उसमें जब पहले आप इस प्लेट में मुंबती को अच्छे से बठा लो वाक्स गिराके उसे जमा लो मुंबती को और फिर इसको पानी डालिए आप इस बरतन में उतना पानी डालिए जितने में दो इंच तक at least मुंबती डूब जाए तो दो इंच तक मुंबती अंदर रहे पानी में और बाकी की मुंबती as it is रहेगी अब आपको सबसे पहले इस मुंबती को इसमें बठाने से भी पहले मुंबती पे उस परसन का नाम कार्फ करना है जिसको आपने healing भेजनी है Ok so suppose मैं आपने लिए मुंबती पे उनका नाम लिख दिया खुरत के किसी पिंस से लिख सकते हो किसी आप टूठपिक का इस्तमाल कर सकते हो और खुरत के अच्छे से उनका नाम लिख दिया पूरा नाम लिखिये यहां पे भी queries होँगे आपकी कि माम उनका ये नाम है वो नाम है कौन सा नाम लिखें आप जिस नाम से उनको बलाते हो जो नाम आपको पता है प्लीज वो नाम लिखो वो नाम आपने लिख दिया अब आप इसको प्लेट में अच्छे से इसको स्टिक कर दीजिए खड़ा कर दीजिए इस मुंबती को और इसके बाद इसमें पानी डालो आप इतना जितना मैं बोल रही हूँ कि आपकी उंगली से दो उंगल इतना सा दो इंच हिस्सा कैंडल का पानी में रहे नीचे से अब आप इस मुंबती को जला देंगे जलाने के बाद आराम से बैठेंगे और सिर्फ आखें बंद करके उस इंसान को विशुलाइज करेंगे जिस इंसान के लिए आप ये कर रहे हो और ये पे आपके specific person के parents भी हो सकते हैं क्योंकि बहुत बार लो और उसकी सतह पे भी आपने पानी भर दिया है पानी की अपनी absorption powers है ठीक है कैंडल का अपना एक magic है उसमें flame है fire energy है water energy है साथ में जब वो melt होता है तो एक अलग सी energy invisible वाली निकलती है उसमें से सब अब आप क्या करोगे इसे आराम से कहीं पर भी safe जगह पर आप इसे जलाके बैठें और फिर आप इस मोमबती की लौ को या तो एक तक नहारते हुए सरफ उस इंसान को visualize करें और जैसे जैसे यह wax melt होते हुए आप देखेंगे पहले आखें बंद करके उनका चहरा visualize कर ल जिसका नाम आपने candle पर काफ किया है इसका दिल भी आपके लिए same ऐसे ही melt हो रहा है आपके लिए जितनी भी hard feelings हैं इसके दिल में वो सारी melt हो रही है आप इसको एक मिनट के लिए visualize कर सकते हो एक मिनट का टाइम लगा लो और एक मिनट की visualization रखिए और इसको melt होते बे देखिए मुमबत्ती कि आप पूरी जलने देनी है बिल्कुल भी नई जैसे ही आपको लगे कि मेरी visualization complete हो गई है और ये person के लिए अभी फिलहाल इतना ठीक है आप मुमबत्ती को बुझा देंगे निकाल करके मुमबत्ती इसी मुमबत्ती को safe रख दीजिए इस मुमबत्ती पे उस इंसान का नाम carved है इसको आप safe अपने पास रखें बार बार आप इसको use कर सकते हैं जब तक कि आपको लगे कि yes अब ही मेरा और इसका relationship पहले से बहतर हो रहा है कोई भी हो सकता है किसी भी रिष्टे की बात किये मैंने okay and फिर आप हर तीन दिन के अंतराल पे इसको इसी यह same activity दोहरा सकते हो ठीक है तो बार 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 जब हम energies को इस तरह से use करेंगे तो आप देखेंगे सामने वाले इंसान जिसका नाम आपने काफ करके यह किया है उसको काफी हद तक आपकी तरफ से positivity बिल होने लगेगा मन में और फिर कोई भी heart feelings नहीं रहेंगे फिर हमारे रष्टे सुधर सकते हैं फिर हम अपनी चीजों के लिए अपनी बातों के लिए उनको convince कर सकते हैं अप्रोच कर सकते हैं यह हर किसी के लिए बहुत powerful बहुत ही useful activity है और बड़ी बात यह है कि जब हम उस wax को melt होते वे देखते हैं तो जब भी हम किसी और के लिए healing अपनने वे अपने चाहिता है यह तो सकते हैं यह बहुत होते हैं सबसे पहले healing हमें खुद को मिल जाती है इस अचे बात शी description है इसको अपने अपने रिलेशन्शिप्स में या फिर अपने अपने जिस भी इंसान के लिए यूस करना है आप करिये और या डिफरेंस देखिये अपनी लाइफ में So that's all, thank you so much and God bless you all